Hello friends, welcome to the the Polytechnic Classes YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Shunt Voltage Regulator. इससे पहले वाले वीडियो में, प्रीवियस वाले वीडियो में आप लोग को बताया गया है सीरीज वोल्टेज रेगुलेटर, जिसको क्या कहते हैं हम लोग, ट्रांजिस्टर सीरीज वोल्टेज रेगुलेटर, उसके बारे में आप लोग को बताया गया। आज यहाँ पे इस वीडियो में आपको फुल डिटेल समझाया जाएगा Shunt Voltage Regulator, जिसको क्या कहते हैं पैरेलल वोल्टेज रेगुलेटर। तो रेगुलेटर का क्या काम है, सबसे पहले तो जो अनकॉन्स्टेंट डीसी वोल्टेज जो होता है उसको कांस्टेंट डीसी में कन्वर्ट करता है, उसको क्या कहते हैं, रेगुलेटर। रेगुलेटर का काम होता है अनकॉन्स्टेंट डीसी वोल्टेज को कांस्टेंट डीसी में चेंज करना, ये रेगुलेटर का काम है। शंट या पैरेलल, शंट मीन्स क्या होता है, पैरेलल वोल्टेज रेगुलेटर। शंट या पैरेलल वोल्टेज रेगुलेटर इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि डायोड एंड ट्रांजिस्टर जो है आपका लोड रेजिस्टेंस के पैरेलल में कनेक्ट होता है, इसलिए इसको हम शंट या पैरेलल वोल्टेज रेगुलेटर कहते हैं। लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस ट्रांजिस्टर लगा होता है, इसलिए इसे हम ट्रांजिस्टर Shunt Voltage Regulator भी कहते हैं। ये आपका सर्किट डायग्राम है, आप यहाँ पे देखिए, ये टोटल आपका सर्किट डायग्राम है फुल। तो इसमें क्या है, यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये जेनर डायोड जो कि लोड रेजिस्टेंस के पैरेलल में है। जेनर डायोड जो होता है रिवर्स बायस में काम करता है, आप लोग अच्छे तरह से जानते होंगे। यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है जिसका A terminal base, A terminal collector और ए टर्मिनल इमीटर है। ये देखिए तीर का निशान इस तरफ है, तो इसलिए ये ट्रांजिस्टर जो हुआ वो एन पी एन ट्रांजिस्टर हुआ, और ट्रांजिस्टर जो कनेक्टेड आपका है वो लोड के अक्रॉस पैरेलल में कनेक्ट है, इसलिए इसको क्या कहते हैं हम लोग, transistor series, sorry transistor shunt या पैरेलल वोल्टेज रेगुलेटर। तो रेगुलेटर क्या करता है कि जो इनपुट वोल्टेज जो होता है उस पर डिपेंड नहीं करता है, मतलब जो आउटपुट मिलेगा हमेशा कांस्टेंट मिलेगा। आउटपुट हम लोग को क्या मिलेगा, हमेशा कांस्टेंट मिलेगा, ठीक है।
जब यहाँ पे, यहाँ से हम लोग इनपुट वोल्टेज देंगे तो इसका एक जो जेनर डायोड है वो कंपैरेटर की तरह यूज होगा। ये क्या होगा? कंपैरेटर की तरह यूज होगा। यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है वो कंट्रोल एलिमेंट की तरह यूज हो रहा है। तो यहाँ पे वी जेड है, इसका वोल्टेज जो कांस्टेंट रहता है हमेशा कांस्टेंट रहता है। वी जेड पे जब कांस्टेंट रहता है तो यहाँ पे हम लोग के आउटपुट जो मिलेगा वो भी कांस्टेंट मिलेगा। वी जेड पे जो वैल्यू होता है हमेशा कांस्टेंट वोल्टेज रहता है, इसीलिए हम लोग के आउटपुट पे भी हमेशा कांस्टेंट ही आउटपुट मिलेगा। हम लोग इनपुट में कितना भी वेरी कर लें, वी जेड जो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि जो इसका वोल्टेज जो रहता है ब्रेकडाउन जो वोल्टेज रहता है कांस्टेंट ही रहता है, तो आउटपुट पर भी वोल्टेज क्या मिलेगा हम लोग का, कांस्टेंट ही मिलेगा। और दूसरा कंडीशन आता है कि ये जो लोड है, लोड रेजिस्टेंस, ये लोड पे डिपेंड नहीं करता है। मतलब इनपुट पे हम लोग वेरी करते हैं या लोड को वेरी करते हैं, फिर जो आउटपुट हमको मिलता है हम लोग को कांस्टेंट ही मिलता है। आपको सरल विधि से समझाने का कोशिश करते हैं, बहुत ही सिंपल बात है। क्या कि यदि इनपुट वोल्टेज का वैल्यू हम बढ़ाएंगे, इसको इनपुट वोल्टेज का वैल्यू बढ़ाएंगे तो आउटपुट वोल्टेज का वैल्यू भी बढ़ेगा, और जब आउटपुट वोल्टेज का वैल्यू बढ़ेगा तो वी बी जो है उसका वैल्यू भी बढ़ेगा, और जब वी बी का वैल्यू बढ़ेगा तो ट्रांजिस्टर का कंडक्शन भी बढ़ेगा, और जब ट्रांजिस्टर का कंडक्शन बढ़ेगा तो दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि इसके अक्रॉस जो रेजिस्टेंस का वैल्यू होगा वो घटेगा, अतः वोल्टेज ड्रॉप घटेगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारा आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा। समझे आप? फिर से समझाने की कोशिश करते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका से, एकदम बहुत ही दो लाइन में क्लियर हो जाएगा आपको। यदि इनपुट वोल्टेज का वैल्यू बढ़ाएंगे तो आउटपुट वोल्टेज का वैल्यू भी बढ़ेगा, और जब आउटपुट वोल्टेज का वैल्यू बढ़ेगा तो वी बी का वैल्यू भी बढ़ेगा, और जब वी बी का वैल्यू बढ़ेगा तो ट्रांजिस्टर का कंडक्शन भी बढ़ेगा, और जब ट्रांजिस्टर का कंडक्शन बढ़ेगा तो दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि इसके अक्रॉस जो कलेक्टर करंट है कलेक्टर करंट है इससे ज़्यादा फ्लो करेगा, कलेक्टर करंट से ज़्यादा फ्लो करेगा, तो हमारा लोड करंट क्या होगा, कांस्टेंट होगा, लोड करंट कांस्टेंट होगा, तो आउटपुट वोल्टेज हमारा कांस्टेंट होगा। इस प्रकार आप लोग समझ सकते हैं। ये क्या हो गया टोटल आपका वर्किंग Shunt Voltage Regulator का, इस तरह से। तो आपने समझा इसका कंस्ट्रक्शन, इसका वर्किंग Shunt Voltage Regulator का, Shunt Voltage Regulator इसका transistor voltage, transistor shunt voltage regulator क्यों कहा गया है, Shunt Voltage Regulator कैसे हुआ, इसका पूरा का पूरा वर्किंग आप लोग देखें। तो आज का वीडियो इतना ही। Thank you, bye bye.